नमस्कार, मैं हूं ज्योतिष आचार्य अनुभव शर्मा। दोस्तों, कैसे रहेगा आपका आज का दिन? क्या कुछ अच्छा होने वाला है या कहीं कोई ग्रह डाल रहा है कोई अड़चन? क्या करें क्या न करें, जानते हैं आज के तारे सितारे में। Aaj ka Panchang, तिथि त्रयोदशी, वार शनिवार, योग अतिगण, करण गर, नक्षत्र विशाखा, पक्ष कृष्ण, शक संवत 1942, विक्रम संवत 2077। राहु काल सुबह नौ बजकर उनचालीस मिनट से दस बजकर सत्तावन मिनट तक। अब बात करते हैं आज के राशिफल के बारे में। सबसे पहले शुरू करेंगे मेष राशि से। सुख साधनों पर खर्च करना चाहेंगे, यात्रा पर जाने का भी संयोग बनेगा। होटल रेस्टोरेंट के व्यवसाय से जुड़े लोगों के लिए समय पक्ष का बनेगा। जवाहरात से फायदा होगा। किसी अच्छे समय का इंतजार खत्म होगा। नए निर्णय लेकर खुशी होगी। उपाय, 10 सफेद मावे के पेड़े लेकर बालाजी के मंदिर में चढ़ाएं। अब बात करेंगे वृषभ राशि के बारे में। कीमती सामान खराब हो सकता है। किसी के दबाव में आकर लेन देन बिल्कुल ना करें। कोई भी कार्य हो सावधानी पूर्वक करें। आपका दिमाग बड़ी योजनाओं में उलझ सकता है एवं स्वास्थ्य संबंधी परेशानी का कारण भी बन सकता है। उपाय, इत्र लेकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। अब बात करेंगे मिथुन राशि के बारे में। किसी के साथ मिलकर काम करना चाहेंगे, किसी भी विषय की गहराई जाने बिना हाँ बिल्कुल ना करें। पेट व पैरों की समस्या हो सकती है। संतान पर ध्यान जरूर देवें। अपने रिश्तों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। उपाय, सुबह शाम हनुमान चालीसा पढ़ें। अब बात करेंगे कर्क राशि के बारे में। दूसरे पर इतने भी मेहरबान न हो कि आर्थिक संकट झेलना पड़े। कोई उलझन मानसिक अशांति बढ़ा सकती है। कोई आपको बातों से भ्रमित भी कर सकता है। कोई भी खरीदारी सोच समझकर करें। उपाय, मीठा भोजन गरीब लोगों में बांटें। अब बात करेंगे सिंह राशि के बारे में। किसी से प्रेम प्रसंगों में संबंध प्रगाढ़ होंगे, मगर एक दूसरे पर शक करना झगड़ा भी करा सकता है। संतान के लिए समय उत्तम है। व्यापार करने वाले सोच समझकर कार्य करें, अन्यथा आपको हानि उठानी पड़ सकती है। उपाय, मीठे चावल लेकर पक्षियों को खिलाएं। अब चलते हैं कन्या राशि की तरफ।
घर की जिम्मेदारी का ध्यान रखकर काम करें। आर्थिक लाभ तो होगा, किंतु कलह भी हो सकती है। लालच में पड़कर कोई कार्य बिल्कुल ना करें और दूसरे का साथ लाभदायक रहेगा। उपाय, लक्ष्मी जी की आरती घी का दीपक जलाकर करें। अब बात करेंगे तुला राशि के बारे में। आपका संघर्ष आपको अच्छा फल देगा। परिवारजनों के साथ आप घूमने जा सकते हैं। अच्छी चीजों की खरीदारी भी आप कर सकते हैं। राजनीतिक सेवा वाले लोगों को फायदा अवश्य होगा। धन की प्राप्ति भी अवश्य होगी। उपाय, पक्षियों को सतनाजा खिलाएं। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि के बारे में। मन की इच्छाओं को पूरा करना चाहेंगे। अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें। इस समय बड़ा परिवर्तन भी हो सकता है एवं माता-पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना आवश्यक होगा। सेवा करने की इच्छा भी प्रबल रहेगी। शांतिपूर्वक काम करें, चिंता कदापि ना करें। उपाय, गरीब लोगों को मीठा शरबत पिलाएं। अब बात करते हैं धनुराशि के बारे में। दुखी मन को प्रसन्नता मिलेगी। मन में ज्यादा इच्छाएं कार्य को लेकर रहेंगी। मन की निराशा दूर होगी। नया काम करने की सोचेंगे। पूरा ध्यान काम पर रखने से आपको बहुत अधिक लाभ प्राप्त हो सकता है। उपाय, देवी मां को हलवे पूरी का भोग लगाएं। अब बात करते हैं मकर राशि के बारे में। न चाहते हुए भी खर्चा करना पड़ सकता है। यात्रा का संयोग बन सकता है। कोई व्यक्ति आप में गलती ढूंढने की कोशिश करेगा, ऐसे व्यक्ति का साथ रहेगा जिसके साथ से आपको अत्यंत परेशानी हो सकती है। उपाय, सफेद वस्त्र स्वयं धारण करें। अब बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में। लाभ को लेकर समय आपके पक्ष में बना हुआ है। आपको कोई भी अड़चन रोक नहीं सकती। जमीन जायदाद से संबंधित कार्य करना सही रहेगा। विवादित प्रॉपर्टी को ना ही खरीदें। सभी को व्यवहार से अपना बना सकते हैं। उपाय, छोटे बच्चों को मीठा प्रसाद बांटें। अब बात करते हैं मीन राशि के बारे में। अपने कार्य को ज्यादा गंभीरता से लेंगे। जो भी कमी आप में थी वो अब दूर हो सकती है। लोगों के समझाने का असर आपके फैसलों पर भी पड़ सकता है। दूसरों की सराहना और सहयोग आपको मिल सकता है। उपाय, घर की महिलाओं एवं बुजुर्गों के चरण स्पर्श कर उनका आशीर्वाद जरूर लेवें। तो 12 राशियों का राशिफल जानने के बाद अब हम बढ़ते हैं आज के उपाय की तरफ। पूर्णमासी को किसी भी वटवृक्ष की 108 परिक्रमा करें। सुंदरकांड का पाठ और गुरुवार को वट पीपल केले के वृक्ष पर जल चढ़ाना चाहिए। सभी विघ्न इससे दूर होते हैं। अब आज का सुविचार। रिश्ते, प्यार और मित्रता हर जगह पाए जाते हैं, परंतु ये ठहरते वहीं हैं जहां इन्हें आदर मिलता है। तो दोस्तों, तारे सितारे के प्रोग्राम में आज बस इतना ही। कल हम फिर हाजिर होंगे एक नई सुबह के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।